नमस्कार में सिवानी और आग देख रहे हैं जी नियूज इंडिया खबर उत्रफण के रुड़की से है जहाँ गर्मी का मोसम आते ही आग ने अपना तांड़क दिखाना शुरू कर दिया किसान की गभू की फसल जलकर हुई रहा वही स्थान निवासी द्वारा बताया गया कि किसी अज्यात व्यक्ति द्वारा लगाए गए थी किसान की फसल में आग आज सुभा इकबालपूर के कमेलपूर गाओं के निकटे खेत में अचानक ही आग लग गई वही रागीरों की सूचना पर ग्रामीन बड़ी स्थंख्या में मौके पर पहुँचे और अपनी सूजबूद से आग पर काबू पा लिया वही स्थानी निवासी के द्वारा बताया गया कि सुभा ही उन्हें सूचना मिली थी कि अग्यात व्यक्ति द्वारा उनकी गेहूं की फसल में आग लगा दी गई है इस पर वे मौके पर पहुँचे और ग्रामीनों के साथ आग पर काबू पाया उन्होंने बताया कि किसी अग्यात व्यक्ति ने इस घटना को अंजाम दिया है उन्होंने बताया कि यहां डेड्सो भीगा के करीब आसपास में गिहूं की फसल खड़ी हुई है और इस आग से सभी किसानों की फसल राख हो जाती पीडित ने बताया कि आग खेत के बीचों बीच लगाई गई थी ताकि नुकसान जादा हो सके ग्रामिनों ने गंगनेहर कोटवाली पुलिस को अग्यात के खिलाफ तहरीर भी दी है पांच बेक करीब मेरे पाथ फोन काया वो ताय का लड़का ही है मौतरीम उसके फोन करा एक लटका है तासीन वो खेत में से आ रहे थे मतलब खेत में एक आजमीं यहां से निगला उसे ने मतलब इसका नाम सुभास है ज़पाज में देख और अग लगई कहीं है तो उसे वह आग बुझाई और बढ़ निकल नगा था उना फिर वह दो यह दून आजमीं आग उन्हेने बुझवई और य८्य उन्हेन फोन करा उस लड़के ने जो तहलों यह बुझवालो जाए को आगा देखा है हम चलो जो भी था वो रही उसका तो पता नहीं, चार चार शाड़ बहाद है घब लगा यहां अब हम तो गरते हैं हम वहारे रात को क्या पता लग पूरा को नथा क्या है कैसे अब तैरी देंगे पुलिस को अब आप यह हमारे साइन भाई का खेत है पांच सबापांच विगे के करीब एक खेत है इसमें में अना जुगा रखा है और कोविड-19 की मामारी के वेज़ से भी जो है अब काफी मतलब लूपरिसान है किसान भाई और इसमें जो है ना हमारा जो है कि बालपूर कमेलपूर गाउं है और यह गंगनहर पोत वाली में पड़ता है और इससे अब बहुत अंदेस आदा कि किसी ने जान भूज कर आग लगाई है अब ताकि यह पूरा ही खेत जलकर नश्ट हो जाए और इसकी ज्यादर में और यह जो हुआ है और यह नए अब करतवज है हुआ है यह भी अधान सिसने द zwyगया हम आप जो चलना ही नश्ट हो है male